यह Vimla है जो कि घर के आंगन में खड़ी है। Vimla के पास ही गोरी भी बैठी है। गोरी आज बहुत खुश है क्योंकि गोरी की जूली बुआ और पुष्पा बुआ जो आने वाली हैं। यह Vimla की सास शांति है। Vimla, जल्दी जल्दी सारे काम निपटा लो। ये सुषमा जाने किस समय आएगी, इसे अब तक आ जाना चाहिए था। बड़ी कामचोर हो गई है यह सुषमा। आने दो आज उसे। जब देखो खेतों वाले घर में ही रहती है, उसे यह नहीं पता क्या घर में कितना काम है। आज तो उसे अच्छे से डांट लगाऊंगी। अब तुम जल्दी से जाओ राधा के पास और सिले हुए कपड़े जल्दी उठा कर लाओ। अरे अरे माँ जी, आप चिंता ना करें, सारा काम हो जाएगा। ऐसे तो आपकी तबीयत खराब हो जाएगी, वो क्या कहते हैं, बीपी बीपी हाई हो जाएगा आपका। मैं जा रही हूँ राधा बहन के घर। हे प्रभु, मैं क्या करूँ, मेरी सास को जाने आजकल क्या हो गया है, जब देखो बोलती रहती हैं बोलती रहती हैं। ऐसे ही शांति नाम रख दिया इनका तो। माँ माँ, मैं भी जाऊंगी मीना के घर। ना ना गोरी, तू घर पर ही रहना, मैं जल्दी से वापस आ जाऊंगी। तुम्हारी नई फ्रॉक सिलवाई है मैंने राधा मौसी से, मैं जल्दी से लेकर आती हूँ। हाँ हाँ, जल्दी जाएगी तभी तो जल्दी आएगी। हे प्रभु, यह Vimla किसी काम की नहीं है, यह भी कामचोर होती जा रही है। हे भगवान, कितना काम बाकी है अभी। यह सुषमा भी नहीं आई। मुझे लगता है मुझे ही चावल साफ करने होंगे। मुझे तो आंखों से अच्छे से दिखाई भी नहीं देता। भोला को कहूँगी कि मेरे लिए चश्मा बनवा कर ले आए शहर से। हे भगवान, मैं यह क्या देख रही हूँ, पेड़ पौधों में पानी भी नहीं डाला कामचोर Vimla ने। हे भगवान, पेड़ पौधे तो बिल्कुल सूख गए हैं। आने दो इसे, आज अच्छे से खबर लूँगी इसकी। बिल्कुल सूखे पड़े हैं पौधे। मैं ऐसा करती हूँ, एक बाल्टी पानी डाल ही देती हूँ। हे भगवान, यह क्या, बाल्टी में पानी भी थोड़ा सा है। चलो कोई बात नहीं, यही पानी डाल देती हूँ मैं जल्दी से। कुएं से पानी भी नहीं लेकर आई है Vimla. अब क्या बुढ़ापे में मैं कुएं से पानी भर भर कर लाऊंगी? हे भगवान, क्या करूं मैं, मैं तो थक ही जाती हूँ, मुझसे तो चला भी नहीं जाता, घुटनों में दर्द जो रहता है। हे भगवान, क्या करूं, जल्दी से आ जाए तो मैं जरा घुटनों की मालिश भी करवा लेती इस Vimla से, परंतु यह तो मेरा कोई ख्याल नहीं रखती। हे भगवान, हे प्रभु, सबका भला करना, मेरी Vimla को जरा सद्बुद्धि देना। हे भगवान, हे प्रभु। नंदनी जो कि Vimla के घर की तरफ आ रही है। मैं Vimla भाभी का काम में हाथ बटवा देती हूँ। लगता है जूली बहन भी आ गई होंगी। जूली बहन से मिले कई दिन हो गए।
आज तो पुष्पा बहन भी आने वाली हैं, मैं जाकर देखती हूँ। अरे प्रणाम शांति काकी, प्रणाम प्रणाम, आओ नंदिनी आओ। मुझे पता है तुम ही काम करोगी और सब तो काम चोर हो गए हैं यहाँ। हे भगवान, मैं ये जरा चावल साफ कर रही थी। अरे अरे आपसे चावल साफ ना होंगे काकी, मैं मदद करती हूँ ना आपकी। आपको तो अच्छे से दिखाई भी ना देता। आप रहने दीजिए, ये चावल भी मैं साफ कर लूँगी, आप आराम कर लीजिए। वैसे जूली नहीं आई शांति काकी आज, मैं तो जूली और पुष्पा बहन से मिलने आई थी। अरे मैं भी कब से राह देख रही हूँ जूली और पुष्पा की, परंतु मुझे लगता है कि वो दोनों कल सुबह ही आएंगी। ब्याह के बाद कौन बार बार भेजता है मायके छोरियों को। हाँ हाँ, आप सही कह रही हैं शांति काकी। विमला खेतों से होते हुए राधा के घर जा रही है। टुनटुन मौसी सर पर लकड़ियों का भारी गट्ठर उठाकर घर की तरफ लौट रही है। शाम ढलने वाली है, परंतु सूरज अब भी ऐसे ही आग बरसा रहा है। ऊपर से सर पर यह भारी गट्ठर, हे भगवान मुझे तो चक्कर आ रहे हैं। और इतने में टुनटुन मौसी चक्कर आकर जमीन पर गिर जाती हैं। वहीं पास के एक पेड़ पर मीना फूल तोड़ रही थी। हे भगवान, यह तो गोलू की दादी है, इन्हें क्या हुआ? लगता है यह तो बेहोश हो गई। मुझे इनके पास जाकर देखना होगा। मुझे जल्दी से पेड़ से नीचे उतरना होगा। हे प्रभु, मैं यहाँ से कूद जाती हूँ, मुझे जल्दी करना होगा। अरे मैं जल्दी से कूद जाती हूँ। मीना दौड़ती हुई गोलू की दादी के पास जाती है। क्या हुआ टुनटुन दादी, क्या हुआ? हे भगवान, मैं क्या करूं, किससे सहायता लूं? अरे टुनटुन दादी तो बोल ही नहीं रही, लगता है ये मर गई है। कोई बचाओ, कोई बचाओ, गोलू की दादी को बचाओ। अरे यह तो मर गई, मैं यहाँ से जल्दी से जाती हूँ, किसी को बताती हूँ जाकर। हे भगवान, मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा, कोई आओ, कोई आओ, गोलू की दादी मर गई है। हे भगवान, कौन है यहाँ जो मेरी मदद करेगा? अरे लगता है सामने से विमला मौसी आ रही है। विमला मौसी जल्दी आइए। अरे क्या हुआ मीना, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? क्या हुआ मुझे बताओ। कोई जंगली जानवर देख लिया क्या तुमने? क्या हुआ जल्दी से बताओ। अरे नहीं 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 विमला मौसी, वह गोलू की दादी मर गई। देखिए वो एकदम से चलते चलते ही मर गई। अरे ये क्या कह रही हो तुम मीना, ऐसा नहीं कहते। कहाँ है गोलू की दादी? हे भगवान, यह क्या? लगता है टुनटुन मौसी गर्मी के कारण बेहोश हो गई हैं। मैं जाकर देखती हूँ। अरे अब क्या होगा, गोलू तो बहुत रोएगा। यह कैसे हो गया? हे भगवान, कुछ करो विमला मौसी, कुछ करो।
ये तो बोल ही नहीं रही, अब मैं क्या करूं? तुम शांत हो जाओ मीना, शांत हो जाओ। टुनटुन मौसी, टुनटुन मौसी, उठिए, आंखें खोलिए, क्या हुआ आपको? हे भगवान, मैं किसकी सहायता लूं? यहाँ तो आसपास कोई दिखाई नहीं दे रहा। हे भगवान, हे भगवान, क्या हुआ मुझे? अरे विमला, विमला तुम हो? हे प्रभु, मैं तो गर्मी के कारण चलते चलते गिर गई थी। भागो भागो विमला मौसी, यह तो भूत है, भूत। अरे इतनी जल्दी भूत बन गई गोलू की दादी, मुझे यहाँ से भागना होगा। आप भी भागो विमला मौसी, यहाँ रुकना खतरे से खा लेना है। जल्दी करो, हम यहाँ से भाग जाते हैं, नहीं तो टुनटुन मौसी हमें मार डालेगी। अरे यह क्या कह रही हो मीना, वापस आओ। वो मरी नहीं थी, वो बेहोश हो गई थी। जाने कैसी बातें करती हो तुम। हे भगवान, तुम्हारी माँ से तुम्हारी शिकायत करनी होगी, ऐसा नहीं कहते। अरे वो गर्मी के कारण चक्कर आ गया था उन्हें। अच्छा, मैं तो डर ही गई थी विमला मौसी, मैंने सोचा कि मर गई। चुप रहो, ऐसी बातें ना करो मीना, ये बहुत गलत बात है। शांत रहो तुम, शांत रहो। चलो हम टुनटुन मौसी के पास जाते हैं। टुनटुन मौसी, क्या हुआ आपको? अरे आप तो लकड़ियाँ उठाकर ले जा रही थी इतनी गर्मी में। और क्या करूं विमला, यह सुनहरी तो कोई काम नहीं करती, अब मुझे ही सारा काम करना होता है। मैं तो दिन भर इधर से उधर घूमती रहती है, हल्कू भी उसे कुछ ना बोलता। अरे आप चिंता ना करिए टुनटुन मौसी, आप खड़े हो जाइए। चलिए मैं लकड़ियों का गट्ठर घर लेकर चलती हूँ, आप आराम से चलिए। विमला लकड़ियों का गट्ठर सर पर रख लेती है। धन्यवाद विमला, तुम बहुत भली हो, भगवान तुम्हारा भला करे। आओ मीना, डरते नहीं हैं, तुमने समय पर विमला को बुलाकर मेरी बड़ी सहायता की। चलो अब हम घर चलते हैं। चलो विमला, मुझे तो अब तक कमजोरी महसूस हो रही है, पर मेरी बहू को तो मेरी कोई परवाह ना है। आप सही कह रही हैं टुनटुन मौसी, सुनहरी बहन तो गोलू का ख्याल भी नहीं रखती हैं। आज तो सुनहरी काकी को मैंने नदी पर मछलियां पकड़ते हुए देखा था कुछ देर पहले। अब मैं नदी की तरफ से ही आ रही हूँ। शांति काकी, चावल तो अच्छे से साफ हो गए। ठीक है, इन्हें वहाँ चूल्हे के पास रख दो। मैंने चावल चूल्हे के पास रख दिए शांति काकी। मैं एक बार घर जाती हूँ और कुछ देर बाद में शीला भाभी के साथ ही आऊँगी। ठीक है नंदनी, जाने है विमला किस समय आएगी। गोरी, मैं अभी आती हूँ, तुम्हारी जूली बुआ आए तो मुझे जल्दी से बुलाने के लिए आ जाना। मेरा बड़ा मन कर रहा है जूली बहन से मिलने का। शांति दादी, मेरा बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा है, मैं कब से राह देख रही हूँ जूली बुआ की। पुष्पा बुआ भी नहीं आई आज, और यह सोना भी नहीं आई। अरे क्या बताऊं मैं, वह सुषमा सोना को अपने पास ही रखती है, उसका मन नहीं लगता सोना के बिना।
यह छबीली का पति है।
आज तो खेतों में बहुत देर हो गई, मुझे जल्दी घर जाना है। कल सुबह हमें पुष्पा भाभी के घर जाना होगा, वहाँ माता रानी का जागरण है, सब लोग मेरी राह देख रहे होंगे। आज कमल भाई तो खेतों में रखवाली करेंगे। फसल पककर तैयार जो हो गई है, जंगली जानवर फसल को खराब कर सकते हैं, इसलिए आज कमल भाई खेतों में ही रुकेंगे। मैं घर पहुंच गया। खेतों में काम कर कर बहुत थक जाता हूँ मैं। माँ, मैं आ गया। माँ, मुझे बड़े जोरों से भूख लगी है, जल्दी से मेरे लिए खाना डाल कर ला दो।
देवर जी, आज आपके भाई कहाँ रह गए? वो दिखाई नहीं दे रहे।
अरे भाभी, आज कमल भाई और गोपाल भाई तो खेतों में ही रुकेंगे।
वो कल किस समय आएंगे? हमें शांति बहन के घर भी जाना है। उन्हें कल सुबह जल्दी ही बुला लाना। कह देना रामू खेतों में रुक जाएगा, वह खेतों की देखभाल कर लेगा। हाँ हाँ, कल हमें जल्दी ही निकलना होगा माँ के घर के लिए।
हाँ हाँ भाभी, गोपाल भाई और कमल भाई कल सुबह जल्दी ही आ जाएंगे। कल दिन भर रामू ही खेतों की रखवाली करेगा।
ठीक है, अब तुम जल्दी से जाओ और मेरे मदन के लिए खाना डाल कर ले आओ। वह छबीली तो ना लाने वाली। हाँ हाँ माँ जी, आप सही कह रही हैं, छबीली बहन तो कल की तैयारियों में व्यस्त होगी।
मैं जाता हूँ, देख कर आता हूँ छबीली क्या कर रही है। उसे भी घर के काम में तुम्हारा हाथ बटाना चाहिए पुष्पा भाभी। मैं जाकर अभी कहता हूँ छबीली को। यह तो बड़ी गलत बात है, वह खेतों में भी नहीं आती काम में हाथ बटाने और घर का काम भी नहीं करती है। छबीली, कहाँ हो तुम? अरे इतनी जल्दी सो गई क्या? तुम जानती हो ना कल सुबह हमें शांति मौसी के घर भी जाना है। तुमने सारी तैयारियां की या नहीं?
हाँ हाँ जी, मैंने सारी तैयारियां कर ली हैं। मैं दिन भर काम करके थक गई हूँ। अब मैं कुछ देर विश्राम करना चाहती हूँ। कल सुबह हमें जल्दी ही निकलना होगा शांति काकी के घर के लिए। आप भी जल्दी से हाथ मुंह धो लीजिए, मैं आपके लिए खाना डाल देती हूँ।
ठीक है छबीली, मैं माँ के पास जाकर बैठ जाता हूँ। तुम जल्दी से मेरे लिए खाना डाल कर ले आओ। मैं बहुत ज़्यादा थक गया हूँ और मुझे भूख भी बड़े ज़ोरों से लगी है। मैं जल्दी से जाकर ठंडे ठंडे पानी से हाथ मुंह धो लेता हूँ, फिर आराम से माँ के पास बैठकर खाना खाऊंगा। कल तो हम सब जाएंगे, बड़ा मज़ा आएगा। वहाँ सब लोग बड़े अच्छे हैं, भोला भैया, विमला भाभी सब कितने अच्छे हैं। राधा भाभी, सोहन भाई भी बहुत अच्छे हैं।
माँ, मेरा तो वहाँ जाकर वापस आने का मन ही नहीं करता, क्यों ना हम भी वहीं घर बना लें।
<laughs> यह कैसी बातें कर रहा है पागल मदन? ससुराल में ही रहेगा क्या? जानता नहीं तेरे ससुराल वाले भी वहीं रहते हैं। अरे ना ना माँ जी, देवर जी सही कह रही हैं, बड़ा अच्छा है हमारा गांव। एक बार जो वहाँ जाता है वापस लौटकर आने का मन ही नहीं करता। सब लोग बड़े ही अच्छे हैं। मैं छबीली बहन के पास जाकर देखती हूँ कि वे क्या कर रही हैं। मदन, तुम फलों की टोकरी क्यों नहीं लेकर आई? हमें शांति बहन के घर ले जानी है कल।
अरे माँ, वो तो सुबह गोपाल भाई लेकर आएंगे, कह रहे थे मुझसे।
छबीली बहन, आपने सारी तैयारी कर ली क्या? अपनी नई वाली साड़ी भी ले चलना। हाँ हाँ, वह हरे वाली, वो साड़ी तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मैंने वो भी बैग में डाल ली है। बहुत अच्छी बात है। अब मैं जाकर जल्दी से मदन भाई को खाना दे देती हूँ। तुम यहाँ आराम करो, मैं अभी आती हूँ तुम्हारे पास। मुझे तो आज नींद ही नहीं आ रही, कल सुबह माँ के घर जो जाना है। मैं जल्दी से मदन भाई को खाना डाल कर दे दूँ। अरे यह रहा कुकर, मैं इस थाली में चावल डाल देती हूँ। मैं जाकर मदन जी को खाना दे देती हूँ, नहीं तो कहेंगे कि मैं कोई काम नहीं करती। अरे थाली कहाँ है? मैंने यहीं तो रखी थी। चावल बहुत अच्छे बने हैं। लाइए पुष्पा बहन, खाना मैं देकर आती हूँ, नहीं तो ये कहेंगे कि मैं दिन भर कोई काम नहीं करती। अरे सच ही तो कहेंगे, वैसे भी है छबीली कौन सा काम करती है। खैर मुझे चुप रहना चाहिए, नहीं तो माँ जी कहेंगे कि घर में कलेश हो गया। क्या हुआ, क्या बड़बड़ा रही हैं पुष्पा बहन? मैं जाकर मदन जी को खाना देकर आती हूँ। यह लीजिए मदन जी, मैंने अपने हाथों से स्वादिष्ट चावल बनाए हैं आपके लिए।
अरे वाह, बड़ी अच्छी सुगंध आ रही है, तुम्हारे हाथों में तो जादू है छबीली।
ठीक है जी, अब मैं जाकर आराम कर रही हूँ। सारा दिन काम करके मैं तो थक जाती हूँ। अब मैं अपने कमरे में जा रही हूँ। कल सुबह जल्दी उठना होगा हमें शांति काकी के घर जाने के लिए।
हाँ हाँ छबीली, कल सुबह जल्दी ही उठ जाना, सब दिन की तरह नौ बजे तक सोती मत रहना, कल हमें जल्दी निकलना होगा।
अरे अरे क्यों ताना दे रहा है बेचारी छबीली को, कल वो जल्दी उठ जाएगी, बड़ी उत्साहित है वो। मैं एक बार जाकर देखती हूँ कि मेरी पायल कहाँ रखी है। ठीक है माँ जी, मैं जा रही हूँ अपने कमरे में। मैंने पायल वहाँ तकिए के नीचे ही रखी थी। अरे चीज़ों को संभाल कर रखा कर पुष्पा बहू, लापरवाह होती जा रही है तू।
माँ, चावल तो सच में बड़े स्वादिष्ट बने हैं, आप भी खाइए ना माँ।
अरे ना ना बेटा, मैंने तो पहले ही खा लिए थे। माँ जी, मुझे नींद आ रही है, मैं सो रही हूँ। कल जल्दी भी तो उठना है हमें। ला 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 ला, कल माँ के घर जाऊंगी। ला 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 ला। अरे पुष्पा बहन, आपकी आवाज़ में तो बड़ा मिठास है, आप तो बड़ा सुरीला गाती हैं। कल आप दो चार भजन गा ही देना माता रानी के, वैसे मैं भी गाऊंगी।
अरे हाँ हाँ, भाभी की आवाज़ में तो सच में बड़ा मिठास है।
कल मेरी आवाज़ भी सुनकर देखना आप, मैं भी बहुत अच्छा गाती हूँ। अब मैं जाकर आराम कर लेती हूँ, कल तो सुबह जल्दी ही उठना है। सुनहरी बहन के घर ही रुके हुए हैं माँ बापू अब तक, कल उनसे भी मिलना हो जाएगा। नंदिनी बहन तो अब तक अपने घर पर ही रुकी हुई है। आज तो मुझे नींद ही नहीं आ रही। मैं माँ को कहूँगी कि वो मुझे अपने साथ घर लेकर जाएं। नंदिनी बहन भी तो इतने दिन से अपने घर रुकी हुई है। हाँ, अब मुझे नींद आ रही है, मैं सो जाती हूँ, सुबह जल्दी उठूंगी। दोस्तों, इसके बाद कहानी में क्या होगा यह सब जानने के लिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारा चैनल। तो जल्दी ही मिलते हैं Vimla ki kahani Part-114 के साथ। तब तक के लिए।